बुड़मल ज्वेलर्स पालंपूर भरोसा उम्र भरका टेंडर प्रक्रिया केवल मातर एक आपचारिकता रहे गई है दूसरे शब्दों में कहें तो टेंडर सिर्फ एक प्रक्रिया के तैद हो रहा है लेकिन वास्तपिकता में उसका कोई महत्वानी रह गया है क्योंकि टेंडर खुलने के बाद उसकी मनजूरी के लिए उसकी सेंक्शन्स के लिए काम करने के लिए कम से कम एक महीने का टाइम नेच्रल प्रोसेस में लगता था और जो मैं कह रहा हूं कि महज अप्चारिकता रह गई है ऐसा मामला अभी दो दिन पहले ही HP Peerability विभाग सुन्दन अगर Executive Engineer के तहद आता है कि चार तरीक को टेंडर नोटिस आता है पांच तरीक को वो टेंडर खुलना है और जिस कार्या का टेंडर पांच तरीक को खुलना है छे तरीक को वो काम complete होके लोकार्पन उसके मुख्यमंत्री जी कर जाते हैं तो यह सरासर ब्रस्टाचार है अपने चहितों को पहले काम दे दिया गया है बीना किसी अपचारिक्ता को पूरुन किये हुए और टेंडर परिक्रिया सिर्फ एक फॉर्मेल्टी है घटना सामने आई है इसकी इंक्वारी होनी चाहिए योजना बनी थी हमने तब भी इस योजना के उपर सवाल उठाए थे कि सुन्दनगर के आसपास जो नेच्रल सोर्सिज हैं वहाँ पानी उपलब्ध है और जो एक कन्विनिशनल सोर्स से पानी आ रहा है उसी के तरज पर सुन्दनगर में यदि और स्प्लाइज स्कीम बनन है तो वहाँ से पानी दिया जाए लेकिन यह नहीं किया गया और सुन्दनगर बीबीमबी जो जील है उससे पानी उठाने की स्कीम तकरीवन तेई यह 24 क्रोड रपे की बनी जिसका कारिया जिसका जिकर कल मुख्या मंतरी ने भी किया के कारिया प्रगृती पे है प्रगृत के मताबिक को स्कीम काफी कंपलीट होके उसका टेस्ट चेक हो रहा है कि जो टेस्ट चेक से लोगों को पानी दिया गया है लोगों ने पानी की गुनवता में फर्क महसूस किया है ये सुन्दनगर के नागरिक इस बात की चर्चा कर रहे हैं दो जगा शेहर के लोगों ने इसके बारे में सभावी की है अपना रोश भी वेक्त किया है और आगे की आगामी कारवाई करने के लिए भी उन्होंने अपने आपको करने का प्रयास किया है जहां लोग कह रहे हैं कि अभी टेस्ट चेक में पूरी स्प्लाइस की अभी चालू नहीं हुई तब ही हम महसूस कर रहे हैं कि डाइरिया के कैसी जाने लग गए टेस्ट में फर्क आने लग गया और अगर ये लगातार जब इस पानी का यूज लोग करेंगे तो हमें अंदेशा है कि इस पानी के पानी पूरी तरह फिल्टर नहीं किया जा सकता, यह स्वच पानी पीने के काबिल नहीं होगा, तो इसमें बिमारी फैलने का अंदेशा है, तो सरकार इसको चेक करे.